नमस्कार दोस्तों, हैपी संडे टुवाल, इस वीडियो में हम पिछले हपते जितना भी करेंट अफेर डिसकस किये हैं, उनके आज उनी से रिलेटेड कुछ MCQ सॉल्व करेंगे, यह हमारा वीकली करेंट अफेर का स्टेडूल, आज संडे है और आज हम करेंट अफेर के आज के बीच में, यूपी एस्टी की लाइब लासेश चलते हैं, वहीं चलते हैं हम आज के अपने करेंट अफेर के MCQ डिसकसन में, इस सेशन में हम फॉस्टेन एंसर का कोई डिटियल डिसकसन नहीं करेंगे, सिर्फ पॉस्टेन के एंसर देखेंगे, और अगर आप इस से अपने करेंगे, तो करेंट अफेर करेंट अफेर टुडे नाम से प्लेलेस्ट है, उसको आप जाकर रिस्पेक्टिव वीडियो जुसमें देख सकते हैं, आई चलते हम आज के अपने पहले कोस्टन पर, हमारा पहला कोस्टन है, सवा जील अवस्थित है, सवा जील की अवस अपस्थिती आपको बताना है, इरान, इराक, सीरिया या जॉर्डन में, अगर आपको ज्यादा समय लग रहा है क्वेशन को मार करने पर, तो आप पॉस करके वीडियो देख सकते हैं, आई देखते हमारा एंसर क्या है, सवा जील इराक में उपस्थित है, ये वीडियो 11 जुलाई को अपलोड किया गया था, और आप इसको जियो ग्राफिय और इंवार्मेंट के सेक्शन में देख सकते हैं, आई देखते हैं हमारा अंगला क्वेशन, हमारा अंगला क्वेशन है, रोहनी आयोक से रिलेटेड, रोहनी आयोक का संबंध है, राष्ट्री पिछड रोहनी आयोक का संबंध इन चारो आपसन में से किस में से है, आज़े देख लेते हैं हमारा अंसर क्या है, रोहनी आयोक का संबंध राष्ट्री पिछड़ा वर्ग आयोक से है, अब इसको 12 जुलाई को इससे रिलेटेड वीडियो पोस्ट किया गया था, पॉलिटी का, ये अंगले कोश्चन की ओर चलते हैं, संसदी समितियों के संबंध में दिये गए कथनों में से आपको सही कथन चुनना है, पहला है संसदी समितियां राष्ट पती द्वारा नामित होती हैं, दूसरा अप्शन है, प्रकलन समिति में कुल 22 सदस होते हैं, जिसमें से 15 लोक स सबसे और साथ राज सबसे चुने जाते हैं, तीसरा अप्शन है, लोक लेखा समिति का अध्यच्छ विपच्छी दल से ही चुना जाता है, चौथा अप्शन है, संसदी समितियों का उलेक संबिधान में नहीं है, ये संसदी परंपरा द्वारा निर्मित होती हैं, इसमें स में से आपको सही एंसर मार्क करना है, आप इसको पॉस्ट करके सही एंसर मार्क करिये, आइए देखते हैं, इसका एंसर क्या है, Justice समितियों के संबंद्न में देगे कफ्रों में से सही कफण, option 10 है, लोक लेखा समिति का अध्यच्छ विपच्छी दल से ही चुना जाता है, option P C, I have answered. अब इन option को भी ठोड़ा देख लेते हैं, संसदी समयतियां राश्टपती दवारा नामित नहीं होती हैं. यह लोग सभा में स्पीकर दवारा नामित होती हैं, और राज्य सभा में सभापती दवारा. राज्य सभा में सभापती दवारा नामित होते हैं प्रक्लन समिति में पुल बाई सदस ये गलत है प्रक्लन समिति में तीस सदस नामित होते हैं तीस सदस चुने जाते हैं वो लोक सभा से ही होते हैं राज्य सभा से जीरो सदस होते हैं एक भी नहीं होते हैं लोक लेखा समिति का अध्य पच्छी दल से चुना जाता है ये सही एंसर है संसदी समितियों का उलेक संविधान में नहीं है ये रांग स्टेटमेंट है संसदी समितियों का उलेक संविधान के अनुछेद 105 में है आईए हम अपने अंगले कोस्टन पर चलते हैं चार मूल भूत बलों मतलब फोर फंडामेंटल फोर्सेस के संदर में दिये गए कथनों में से असत्त कथन को चुनना है पहला है गुरुत बल चारों मूल भूत बलों में से सबसे कमजोरबल होता है बिद्दुत चुमकी बल या इलेक्ट्रो मेगनेटिक फोर्स की रेंज अनन्त होती है मजबूत बल की सीमा या रेंज अनन्त होती है और वीक फोर्स गुरुत बल से सक्तिसाली होता है इसमें आपको असत्त कथन चुनना है आईए देखते हैं इसका राइट एंसर क्या है इसका राइट एंसर है उप्शन C फोर्स की रेंज अनन्त होती है ये इसमें असत्त है आपको असत्त कथन चुनना था ना कि सत्त बाकि ये तीनो कथन सही है सिर्फ उप्शन C राउंग स्टेटेमेंट है तो हमारा यही सही उत्तर हो गया आईए देख लेते हैं हमारा अंगला कॉस्चन निमने लिखित कतनों पर ध्यान देना है बायो कैपसूल रूसी अंतरिच एजनसी का एक इनोवेशन है नवाचार है बायो कैपसूल रूसी अंतरिच एजनसी का एक नवाचार है दूसरा उप्सन है बायो कैपसूल का उप्योग रूसी अंतरिच हियात्रियों के भोजन या पोशन अवसक्ताओं की ये गलत हो गया पोशन अवसक्ताओं की पूर्त है तो किया जाएगा इसमें से आपको सही कूट का चैन करना है कथन आ सही है कथन बास सही है आ बास दोनों सही है और कथन आ और बास दोनों गलत है इनमें से आपको राइट आप्सन चूज करना है आप इसको पॉस्ट करके भी एंसर इसमें दे सकते हैं आई चलते हैं हम देखते हैं हमारा इसमें राइट एंसर कौन सा है बायो कैप्सूल रूसी अंतरिच एजनसी का एक नवाचार है यह एक गलत इस्टेटमेंट है और बायो कैप्सूल को प्योग रूसी अंतरिच यात्रियों के पोशन और सक्ताओं की पूर्थियूत किया जाएगा यह भी रॉंग स्टेटमेंट है अगर आप इसका डिटेल्ड वीडियो देखना चाहे रहे हैं तो यह आपको 13 जुलाई या साथ 14 जुलाई को हमने इससे रिलेटेड करेंट अफेर में डिसकस किया था यह आपको साइंस टेक के वीडियो में मिल जाएगा इसका सही उत्तर है पूर्थ नमबर का आ और बा दोनों गलत हैं आप इसको साइंस टेक के वीडियो में देख सकते हैं इसका डिटेल्ड एंसर आईए हम अपने आज की अंगले कोश्चन पे चलते हैं ब्यापार सुधार योजना इसको बी आर एपी भी कहते हैं ब्यापार सुधार कार योजना रिपोर्ट जारी की जाती है इसे पूछ रहा है कि किस वीभाग के द्वारा जारी की जाती है DP, IIT उद्योग संभरदन और आंतरिक व्यापार विभाग जो की बाड़ेजस एवम उद्योग मंतराले द्वारा जारी की जाती है है उद्योग संबर्धन और आंतरिक ब्यापार विभाग वाड़ेज एवं उद्योग मंत्राले द्वारा नीती आयोग द्वारा वित्व मंत्राले द्वारा या भारती रिजर्व बैंक द्वारा आपको इन चारो आप्शन में से सही आप्शन चुनना है अगी देखते हैं इसका राइट एंसर क्या है ब्यापार सुधार कारियोजना रिपोर्ट उद्योग संबर्धन और आंतरिक ब्यापार विभाग वाड़ेज एवं उद्योग मंत्राले के अंतरगत ये विभाग आता है इसके द्वारा DPIIT द्वारा BRAP रिपोर्ट जारी की जाती है आई दे की थेल जो की एसिया का सबसे बड़ा महिला बाजार है वह अवस्थित है मनिपूर नागर लेंड नेगाले या सिक्किम इन चारों राजियों में से किस राजिय में अवस्थित है इमा या नुपी की थेल जिसे एसिया का सबसे बड़ा महिला बाजार होने का दरजा प्राप् मड़ीपूर में अवस्थित है इमान नुपी की थेल इसे ही एसिया का सबसे बड़ा महिला बाजार कहा जाता है हमारा अंगला क्वेश्चन सूर्य मंदिर से संबंदित है भारत में अवस्थित सूर्य मंदिरों में से कौन सुमेलित है आपको ये चार सूर मंदिर दिये गए हैं ये भारत में ही अवस्थित हैं और ये किस राज में हैं इनका आपको सही जोड़ी मिलाना है सुमेलित करना मुंडेरा सूर मंदिर राजस्थान में ये सही है या नहीं ये आपको बताना है इन में से इनमें से कौन सही है केवल एक और तीन केवल दो और तीन केवल तीन और चार केवल दो तीन और चार इनमें से आप सही एंसर को मार्क करिए और अगर आपको ज़्यादा समय लगे तो आप इसको पॉस करके देख सकते हैं आए हम देख लेते हैं इसका right answer क्या है इसका right answer है मुंडेरा सूरमंदिर गुजरात में अवस्तित है Katharmal सूरमंदिर उत्राखनड में अवस्तित है और कोणार का सूर मंदर औरिसा में और अरसा वल्ली का सूर मंदर आंध प्रदेश में ये सही मिले हुए हैं इसके हिसाब से हम देख सकते हैं कि हमारा सही एंसर क्या है तीन और चार केवल तीन और चार ही सही सुमेलित हैं बागी ये दोनों गलत हैं मुझेरा का सूर मंदर ग खंड में हैं आई अपने अंगले क्वेश्चन पर चलते हैं हमारा अंगला क्वेश्चन संथाल जनजाती से रिलेटेड है संथाल जनजाती द्वारा बोली जाने वाली संथाली भासा के साथ किस लिपी का उपयोग किया जाता है सारदा लिपी, ओल चिपी लिपी, देव नागरी लिपी या ग्रंध लिपी क्या आपको इन चारो लिपीओं के बारे में जानकारी है अगर है तो आप कमेंट बॉक्स में यस लिखी हो आए देख लेते हैं इसका सही एंसर क्या है इसका सही एंसर है All Chiqui Lipi संथाली भासा के साथ All Chiqui Lipi सबद है और संथाली भासा को All Chiqui Lipi में ही लिखा जाता है आईए हम अपने अंगले question की ओर चलते हैं हमारा next question नाटो से related है उत्तरी अटलांटिक संधी संगटन या जिसे नाटो भी कहते हैं इसके सदस से राष्टर कौन कौन से है Norway, Sweden, Turkey और Israel इनमें से कौन कौन से नाटो के सदस से है केवल एक और दो केवल एक और तीन केवल एक दो और चार और उपरोक्त सभी इनमें से आपको right answer चूच करना है आईए हम अपने एंसर की और चलते हैं देख लेते हैं इसका एंसर क्या है इसका right answer है option 2 केवल एक और तीन नाटो के सदस नारवे और तुरकी है Sweden की अभी बात चल रहे है Sweden और Finland की इन तीनों को अभी नाटो के सदस बनाने की बात चल रहे है और Israel नाटो का सदस नहीं है यह current affair का discussion आप तो कैसा लगा comment box में लिखके बताईएगा और आपने current affair के MCQs में कितना score किया है यह जरूर comment box में mention करिएगा चाहे आपके 2 out of 10 हो या 10 out of 10 आप comment box में जरूर mention करिएगा इससे यह जानने में साहता होगी कि मैं सही से आपके साथ contact कर पा रहा हूं या नहीं Thank you for watching